गुड मॉर्निंग दोस्तों, आपका हमारे channel the speed Anurag sir में एक बार फिर से स्वागत है। और हम लोग जो है बच्चों की मांग थी कि जो है SCIENCE & TECHNOLOGY पर क्वेश्चन बनाया जाए, इस पर दिया जाए, तो इसीलिए हमने जो है SCIENCE & TECHNOLOGY की पोस्टमार्टम क्लास जो है स्टार्ट की है। इसमें जो है हम SCIENCE और TECHNOLOGY के जितने भी क्वेश्चन हैं वो सारे क्वेश्चन लगातार डिस्कस करेंगे और ये सारे क्वेश्चन किसी न किसी परीक्षा में पूछे गए हैं। पहला क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि क्या क्वेश्चन दिख रहा है, देखिए लिखा है कि हरे रंग की कोटिंग जो हवा में उजागर होने पर तांबे के बर्तनों पर विकसित होती है के निर्माण के कारण होती है। मतलब कि तांबे के बर्तन पर जो हरे रंग की कोटिंग पड़ जाती है, कभी आप देखे हो कि तांबे के बर्तन पर हरा हरा कुछ लग जाता है, तो वो किसके कारण लगता है? तो देखिए ऐसा जो होता है वो हमारा सी यू सी ओ थ्री के कारण लगता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा सही हो जाएगा। अगर हम इसका पोस्टमार्टम करें तो क्या हो जाएगा कि हवा में उजागर होने पर तांबे के बर्तन पर विकसित होने वाली एक हरे रंग की कोटिंग जो कि किसके कारण होती है, सी ओ सी ओ थ्री के कारण होती है। कैसे होती है ये रिएक्शन लिखिए। देखिए जब जो हमारी कॉपर होती है, कॉपर एच टू ओ अर्थात जल और सी ओ टू कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन, इन तीनों चीज़ों से जब क्रिया करती है तो ये हमारा बना लेती है कार्बन हाइड्रोक्साइड और कॉपर कार्बोनेट। तो यही कॉपर कार्बोनेट वह कारण है जिसकी वजह से उस पर हरे रंग का जो है जम जाता है और वो अच्छा नहीं लगता है। तो तांबा धातु जब हवा के संपर्क में आता है तो क्षरण होने के कारण इसका रंग क्या हो जाता है, हरा हो जाता है। वहीं अगर हम आगे बात करें तो धातु काबर कॉपर कार्बोनेट और कॉपर हाइड्रोक्साइड के मिश्रण को बनाने के लिए गैस, नमी और वायुमंडलीय गैसों के साथ प्रतिक्रिया करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि निम्नलिखित में से कौन सी गैस डिकान प्रक्रिया द्वारा उत्पादित होती है? तो देखिए डिकान प्रक्रिया के द्वारा जो गैस उत्पादित होती है वो हमारी क्लोरीन गैस है। अगर हम इसका पोस्टमार्टम करें तो क्या हो जाएगा, देखिए पोस्टमार्टम करने पर होगा कि डिकान प्रक्रिया क्लोरीन गैस का उत्पादन करने की एक प्रक्रिया है और इसकी जो खोज की थी वो हेनरी डेको ने की थी। इसमें हाइड्रोजन क्लोराइड गैस में बदल दिया जाता है और क्लोरीन की अगर बात करें तो यह दूसरा सबसे हल्का हैलोजन तत्व है। क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन ये सब हमारे हैलोजन तत्व हैं और इसमें जो सबसे हल्का दूसरे नंबर पर है वो क्या है, क्लोरीन है। एक सुदृढ़ ऑक्सीकारक है। इसका उपयोग पानी के शुद्धिकरण, तैराकी के पूल की सफाई और रोगाणुनाशक के रूप में किया जाता है। अगर हम वही बात करें तो प्रथम युद्ध के दौर, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान भी इसका प्रयोग किया गया था। वहीं तीसरा क्वेश्चन देखिए तो ठोस को सीधे वाष्प में परिवर्तन किया जाता है किसके कारण? तो अगर कोई ठोस जो है सीधा वाष्प में बदल जाता है तो वो ऊर्ध्वपातक कहलाता है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा। वहीं अगला क्वेश्चन देखें तो निम्नलिखित में गैस में किस गंध की, मतलब किस गैस की गंध जो होती है वो सड़े हुए अंडे के समान होती है? तो हाइड्रोजन सल्फाइड जो होती है इसकी गैस, इसकी जो गंध होती है वो किस प्रकार होती है? सड़े हुए अंडे की तरह होती है। तो अगर हम देखें तो देखिए हाइड्रोजन सल्फाइड की जो गंध होती है वो किसकी तरह होती है? सड़े हुए अंडे की तरह होती है। अगला क्वेश्चन हमारा है एम्फोटिक ऑक्साइड की प्रकृति क्या है? एम्फोटेरिक ऑक्साइड की प्रकृति क्या है? तो ये जो एम्फोटेरिक ऑक्साइड है ये हमारा अम्लीय और क्षारीय दोनों हो सकता है। तो पोस्टमार्टम इसकी करेंगे तो क्या मिलेगा देखते हैं। इसकी पोस्टमार्टम करने में मिलता है कि एम्फोटेरिक ऑक्साइड वे ऑक्साइड होते हैं जो अम्लीय होने के साथ साथ क्षारीय भी हैं। एम्फोटेरिज्म ऑक्साइड की स्थिति में ऑक्सीकरण पर निर्भर करता है। अगर हम उदाहरण की बात करें तो एल्युमिनियम ऑक्साइड और जस्ता ऑक्साइड जो होता है, जिंक ऑक्साइड जिसको बोलते हैं, ये दोनों हमारे इसके उदाहरण हैं। अगला क्वेश्चन देखें कि एक ट्रांसफार्मर के साथ काम करता है, मतलब ट्रांसफार्मर किसके साथ काम करता है? तो ट्रांसफार्मर हमारा प्रत्यावर्ती धारा के साथ काम करता है। पोस्टमार्टम करने पर क्या मिलेगा कि एक ट्रांसफार्मर एक वैद्युत युक्ति है जो वैद्युत चुंबकीय प्रेरण के माध्यम से दो या अधिक परिपथों के मध्य वैद्युत ऊर्जा का संचार करती है। ट्रांसफार्मर का प्रयोग वैद्युत ऊर्जा में प्रत्यावर्ती धारा के विभव को बढ़ाने अथवा घटाने के लिए किया जाता है। तो क्वेश्चन बनता है कि ट्रांसफार्मर का प्रयोग क्यों किया जाता है? तो ट्रांसफार्मर का प्रयोग वैद्युत ऊर्जा को प्रत्यावर्ती धारा का जो विभव होता है उसे बढ़ाने या घटाने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसकी भेदक क्षमता सबसे कम होती है? तो हम वही बात करें तो जो हमारा अल्फा कण होता है, अल्फा कण और बीटा कण, इसमें जो है हम देखते हैं क्या आ, हमारा जो है निकलता है। जो अल्फा कण होता है उसकी बेधन क्षमता सबसे अधिक और बीटा कण की बेधन क्षमता सबसे कम होती है। वहीं हम अगला क्वेश्चन देखें तो जब एक बस अचानक से चलती है तब बस में बैठे हुए यात्री पीछे की ओर गिरने लगते हैं, ऐसा क्यों होता है? तो देखिए इसमें जो है सही का ऑप्शन लगा हुआ है, स्थिरता का जड़त्व जो होता है, न्यूटन ने ये नियम दिया था। पोस्टमार्टम में क्या मिलेगा हमको कि जब एक बस अचानक से शुरू होती है तो यात्री पीछे गिर जाते हैं। इसका कारण यह है कि हमारा शरीर शुरू में स्थिर अवस्था में होता है, अर्थात चूंकि हम लोग स्थिर रहते हैं और जब बस चलती है तो गति में आ जाती है और स्थिर स्थिर का जड़त्व जो होता है उसके कारण हम लोगों को जो है पीछे की ओर गिर जाते हैं। आराम पर जड़त्व एक वस्तु की प्रवृत्ति है, जब आप जोर देना शुरू करते हैं तो आराम से रहने की प्रवृत्ति होती है। इसको किसने बताया था? तो वो आगे हमने बताया है। इसको जो है न्यूटन के गति के पहले नियम के कारण है, जो कि बताता है प्रत्येक वस्तु एक सीधी या स्थिर रेखा में समान गति में रहेगा जब तक कि बाहरी बल उस पर न लगाया जाए। वहीं अगला दसवां क्वेश्चन है कि बाल पेन किस सिद्धांत पर काम करता है? तो बाल पेन हमारा पृष्ठीय तनाव पर काम करता है। अगला क्वेश्चन हमारा है कि भारत ने किस देश के साथ S four hundred Triumph air defence missile system खरीदने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किया? तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो रूस होगा। भारत मैक्सिमम जो मिसाइलें हैं वो रूस से खरीदता है या फिर अमेरिका से खरीदता है, तो इसका सही ऑप्शन रूस है। और अगर पोस्टमार्टम में देखें तो भारत ने S four hundred Triumph air defence missile system की आपूर्ति के लिए रूस के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किया। इस समझौते पर अक्टूबर 2018 में नई दिल्ली में नौवें वार्षिक द्विपक्षीय शिखर सम्मेलन में इस पे हस्ताक्षर किए गए। 17 जनवरी 2020 को रूस ने घोषणा पत्र की भारत के लिए एक एस फोर हंड्रेड वायु रक्षा मिसाइल प्रणाली का उत्पादन शुरू हो गया है। मिसाइलों को 2025 तक प्रदान किया जाना है। वहीं आगे देखें कि रूस, बेलारूस और चीन के बाद एस फोर हंड्रेड रक्षा प्रणाली रखने वाला भारत चौथा देश बन जाएगा, अर्थात भारत चौथा देश होगा जिसके पास एस फोर हंड्रेड रक्षा प्रणाली होगी। वहीं हम आगे बात करें तो पृथ्वी मिसाइल की बात करें तो पृथ्वी मिसाइल हमारी जो है भारत में, पृथ्वी मिसाइल एक शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल है। पृथ्वी मिसाइल को एकीकृत निर्देशित मिसाइल विकास कार्यक्रम के तहत विकसित किया गया है। और वहीं अगर हम देखें तो मिसाइल अपने पृथ्वी वन, पृथ्वी टू और पृथ्वी थ्री वर्जन से 150 मीटर से 350 किलोमीटर की भिन्न विभिन्न श्रेणियों के भीतर लक्ष्य को भेद सकती है। और इस मिसाइल को संयुक्त रूप से DRDO और भारत डायनेमिक्स द्वारा निर्मित किया गया है। वहीं अगला क्वेश्चन तेरहवां देखें तो निम्न में से कौन सी मिसाइल रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन द्वारा विकसित एक मध्यम दूरी की सतह से हवा में लक्ष्य निर्धारित करने वाली एक मिसाइल रक्षा प्रणाली है? तो ये हमारी क्या हो जाएगी, ये हमारी आकाश मिसाइल हो जाएगी, ऑप्शन नंबर डी। अगर हम वहीं देखें तो आकाश मिसाइल जो है सरफेस टू एयर अर्थात सतह से आकाश में मार करने वाली मिसाइल है। और इसकी जो क्षमता है can target up to three kilo thirty kilometre away at altitude अट्ठारह हज़ार मीटर, मतलब तीस किलोमीटर से इसकी क्षमता है और एल्टीट्यूड इसका जो है वो अट्ठारह हज़ार किलोमीटर है, ठीक। और इसका निर्माण जो किया गया था प्रोड्यूस्ड 2009, 2009 में इसका निर्माण किया गया था। वहीं हम देखें कि अस्त्र मिसाइल का वजन कितना है तो हमारा अस्त्र मिसाइल का वजन जो है वो एक सौ चौवन किलोग्राम है। और देखिए ये बताया भी गया है इसमें कि एक सौ चौवन किलोग्राम है। और इसको किसने, इसका निर्माण किसने किया था, DRDO ने किया था। और कब किया था, 2017 में किया था। अगला क्वेश्चन है किस हड्डी को पेक्टोरल गर्डल के नाम से जाना जाता है? तो जो हमारा पेक्टोरल गर्डल है ये जो है हमारा कंधे की हड्डी को कहा जाता है। ये पोस्टमार्टम क्लास देख अगर देखेंगे आप तो आपको कुछ ना कुछ ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। और इसमें जो है हम बहुत सारे क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो किसी न किसी परीक्षा में पूछे गए हैं। लिखा है कंधे की हड्डी को पोर्टल गर्डल यानी कि कंधा करधनी कहते हैं।
<coughs> सॉरी, जो प्रत्येक तरफ हाथ से जुड़ी हुई होती है। इसका प्रमुख कार्य हाथ को शक्ति और एक सीमा तक गति देना होता है। और ये जो है दो हड्डियां होती हैं इसमें, जो स्कैपुला और क्वैकिल नाम की होती हैं। अगला अठारहवां क्वेश्चन देखें तो कौन सा सा अतिरिक्त औद्योगिक प्रवाह से उत्पन्न जल प्रदूषण पर नियंत्रण रखने वाला जो है उपयोगी सिद्ध होगा? तो वो हमारा हो जाएगा जल संबूल। ये क्या है? जो हमारी कुमुदनी होती हैं वही है। <coughs> सॉरी, देखिए जल कुंभी खरपतवारों और औद्योगिक अपशिष्टों के कारण होने वाले जल निकायों के भारी धातु प्रदूषण की जांच करने के लिए उपयोगी पाया गया है। जलकुंभी कई उष्णकटिबंधीय देशों में एक आम जलीय पौधा है। इसकी क्षमता जल निकायों से पोषक तत्वों और अन्य अवशोषित करने की है। यह पौधा प्रदूषित पानी और औद्योगिक अपशिष्ट और अन्य भारी सामग्री को अवशोषित करता है और यह पानी को शुद्धिकरण के उद्देश्य से उपयोगी बनाता है। अर्थात ऑप्शन सी हमारा सही है। उन्नीसवां क्वेश्चन देखेंगे कि इनमें से कौन सा एक घटक ग्रीन दूतावास आर्हता प्राप्त करने के लिए नहीं है। तो देखिए जो ग्रीन दूतावास है इसके लिए जो है हमको प्रतिदिन उत्पन्न दूतावास के कचरे के निपटान में है। तो इसका जो है अगर हम वो करें, पोस्टमार्टम करें तो क्या निकलेगा हमको? निकलेगा कि उच्च स्थिरता और पर्यावरण महत्वाकांक्षाएं ग्रीन दूतावास के प्रमुख लक्ष्य हैं। और ग्रीन दूतावास के उपकरण की बात की जाए तो स्थायी जल प्रबंधन सुनिश्चित करना, ऊर्जा दक्षता, वायु उपचार फिल्टर की स्थापना, सौर ऊर्जा का उपयोग, वर्षा जल का संचयन, पेड़ के लिए पर्यावरण संबंधी चिंताएं, अपशिष्ट पदार्थों से निपटना, रिसाइकलिंग पर ध्यान देना। वहीं हम आखिरी क्वेश्चन देखें तो आखिरी क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस हाइड्रोजनीकरण अभिक्रिया में उत्प्रेरक के रूप में प्रयोग किया जा सकता है? तो देखिए उत्प्रेरक के रूप में हमारा पैलेडियम का प्रयोग किया जाता है। और अगर पोस्टमार्टम करें इसका तो क्या निकलेगा कि हाइड्रोजनीकरण मतलब हाइड्रोजन के साथ व्यवहार करना है। हाइड्रोजनीकरण मतलब हाइड्रोजन के साथ व्यवहार करना है। और हाइड्रोजनीकरण आणविक हाइड्रोजन एच टू और एक अन्य यौगिक या तत्व के बीच एक रासायनिक प्रतिक्रिया है जो आमतौर पर निकिल, पोलेडियम, प्लेटिनम जैसे उत्प्रेरक की उपस्थिति में होता है। यह प्रक्रिया आमतौर पर कार्बनिक यौगिकों को कम या संतृप्त करने के लिए नियोजित की जाती है। तो ये हमारे जो है 20 क्वेश्चन आज थे। आगे हम अपने अगले क्वेश्चन में डिस्कस करेंगे। और आप ध्यान दें कि हमारी जो सीरीज चल रही है इंग्लिश ग्रामर की सीरीज चल रही है आर के वाई सर द्वारा डायरेक्ट इनडायरेक्ट, वहीं Airforce एक्स वाई की जो है स्पेशल रूल चल रहा है और लाभ हानि चल रहा है। ये तीनों सीरीज जो है हमारी लगातार चल रही है। अगर आप इसको देखते हैं तो आपके लिए उपयोगी साबित होगी। धन्यवाद, बने रहिए हमारे चैनल पर और लाइक, सब्सक्राइब तथा शेयर करना न भूलें। नमस्कार।